हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गाजर मूली मिर्च का इंस्टेंट अचार, जिसको हम बनाने वाले हैं बिना धूप के। तो चलिए देख लेते हैं। गाजर मूली मिर्च का अचार बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पर लिए हैं मूली लिए हैं 500 ग्राम, गाजर लिए हैं 500 ग्राम, 500 और 250 ग्राम हमने लिए हैं हरी मिर्च। ये कम तीखी वाली हरी मिर्च है। मूलियों को भी हमने छील लिया, गाजर को भी छील लिया, अच्छे से धो लिया, इनको ड्राई कर लिया, पानी बिल्कुल भी नहीं है। और अब देखिए यहाँ पर मूली और गाजर हरी मिर्च को हमने कट कर लेना है। तो आप जैसे शेप में कट करना चाहें वैसे कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से लंबाई में इनको कट कर लिया, फिर छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। ये देखिए लंबे लंबे पीसेस कट कर लिए। इसी तरह से हमने हरी मिर्च भी कट कर लेनी है, दो दो पीसेस में बीच में से सिलेक्ट कर कर यहाँ पर मैंने की है। जैसे आप करना चाहें वैसे कर सकते हैं। ये सभी सब्जी हमारी कट कर तैयार हो चुकी हैं, तो इसको साइड कर देंगे। यहाँ पर हम अचार का मसाला बनाएंगे। तो एक पैन रख लिया है, इसमें वन टेबल स्पून का सौंफ ऐड कर देंगे, वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून साबुत धनिया ऐड करेंगे। यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा क्रश था तो ये ऐड कर दिया है, आपके पास साबुत है तो वही ऐड कीजिएगा। वन फोर टी स्पून मेथी दाना ऐड करेंगे और इसी के साथ ही यहाँ पर हमने ऐड करना है देखिए दस से बारह काली मिर्च। और अब इसी के साथ ही हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून सरसों। तो यहाँ पर मैंने जो बारीक वाली सरसों होती है ना वो ली है, क्योंकि ये कड़वी नहीं होती, मोटी वाली कड़वी होती है, उसमें कड़वापन होता है। अब इन मसालों को हमने रोस्ट कर लिया, एक मिनट के लिए ठंडा कर लिया। यहाँ पर हमने मिक्सी जार लिया है और ये मसाले मिक्सी जार में ऐड करने हैं और इसका हमने एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए हमारा अचार का मसाला बन चुका है। अभी इसमें और भी मसाले जाएंगे, कंप्लीट नहीं है तो वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक इमाम दस्ता ले लिया, इसमें वन टेबल स्पून हमने साबुत जो राई दाल होती है ना वो ली है। और मुझे टू जो टूटी हुई होती है ना राई दाल वो नहीं मिली तो मैंने साबुत वाली ले ली, इसको क्रश कर लिया। और देखिए ये जो राई दाल है हमने क्रश किया है वो हमने मसाले में ऐड कर देनी है। अब वन फोर टी स्पून अजवाइन ऐड करनी है, पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। और वन टेबल स्पून हमने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है, हाफ टी वन टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर टी स्पून सौंठ का पाउडर ऐड कर देना, ये भी पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। वन टीस्पून हमने आमचूर पाउडर ऐड कर दिया है, वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून काला नमक ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून कलौंजी ऐड करेंगे। अच्छे से सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। ये हमारा अचार का मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब एक कढ़ाई रख ली है, इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो हाफ कप यहाँ पर मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ। सरसों का तेल लेना है, उसी में अचार बहुत अच्छा बनता है, कोई और तेल नहीं लेना है। अब देखिए तेल को हमें एकदम धुएंदार गर्म कर लेना है। उसके बाद इसको ठंडा होने दें, हल्का सा गर्म रहे इतना रखना है। और जब ये हल्का सा गुनगुना सा रहे तब इसमें हमने ऐड कर देना है वन फोर टी स्पून हींग। यहाँ पर मैंने पाउडर वाली ली है, आप साबुत वाली ले रहे हैं तो कम लीजिएगा क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग होती है। अब ये हींग को हमने इसमें ऐड कर दिया, मिक्स कर लिया। अब इसमें हमने जो भी अपनी सब्जियां थी काट कर रखी हुई थी वो ऐड कर देंगे।
और जो हमने अचार का मसाला बनाया है ना, आप उनको, आप उसको स्टोर भी कर सकते हैं। जो भी आप अचारी बैगन बना रहे हैं, अचारी भिंडी बना रहे हैं, तो उसमें ऐड कर सकते हैं। अब देखिए सभी सब्जियां यहाँ पर हमने ऐड कर ली हैं। इसको हमने एक मिनट हाई फ्लेम पर इस तरह से ऑयल में भूनना है। सब्जियों का क्रंच रखना है, बिल्कुल भी इनको सॉफ्ट नहीं करना है। ये देखिए सिर्फ एक मिनट पकाना है ऑयल के अंदर। और जब एक मिनट हो जाए तब इसमें हमने जो अचार का मसाला बनाया था ना, वो सारा इसमें ऐड कर देंगे। और अचार का मसाला ऐड करने के बाद अच्छे से हमें इसको मिक्स कर लेना है। तो ये बिना धूप वाला अचार है, इंस्टेंट अचार है, आप इसको झटपट से बनाकर खा सकते हैं। ये वो वाला अचार है। और देखिए अब इसको हमने दो मिनट पका लिया है हाई फ्लेम पर। अब देखिए इसको हमने प्रिजर्वेटिव के लिए यहाँ पर इसको स्टोर कर सकें, इसके लिए मैंने यहाँ पर वन फोर टी स्पून या फिर हाफ टी स्पून के करीब टाटरी ऐड कर लें। ये देखिए, या फिर ये नहीं है तो इसकी जगह आप टू से थ्री टेबल स्पून विनेगर ऐड कर लें। टाटरी से ये खट्टापन भी आएगा इसमें, एक बहुत अच्छा जो बाज़ार वाला अचार होता है ना, उसमें ये टाटरी ऐड की जाती है जिससे कि ये खट्टापन आता है, उसमें बहुत अच्छा लगता है। अब इस पॉइंट पर आप इसमें नमक वगैरह चेक कर लें, खट्टापन चेक कर लें, कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं। तो बस आप इसको स्टोर कर सकते हैं, एक महीने के लिए स्टोर कीजिए, ख़राब नहीं होगा। थोड़ी थोड़ी धूप दिखाते रहें, आ, ये ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी, क्योंकि और ऑयल की क्वांटिटी इसमें हमने परफेक्ट डाली है तो बिल्कुल ख़राब होने का कोई चांस नहीं है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब भी रेसिपी ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।